हेलो एबरिवेन वेलकम बेक टूर चैनल तो आज हम डिसक्स करने वाले हैं सोशल साइन्स का पेपर जो कि आपका 26 तारीको है 26 फरवरी को जो पेपर है वह वाला पेपर डिसक्स करेंगे क्योंकि यह वाला पेपर इसको बनाने में काफी ज़्यादा टाइम लगा काफी ज़्यादा मह侠ी लगी और उसे के साथ में लाइक भी कर दे करो अगर आपको अच्छा लगो और अपने दोस्तों के साथ में शेसर में लाना चाता dor कि आपलों मैं ऐसे तो मिल नी है अगर मिल पाते तो हम अंधु कौन को नाना चाहते हैं तो हाथ दुपर करके या पिक युद essere सुलएवा साथ करी अभी यह जो पैपर है यल्टी मीडियम वालेormanमस के लिए और इंग्लिश M वा ले है उनके लिए next वाला पेपर आएगा English के अंदर तो English वालों के लिए वो वाला है तो Hindi वाले देखें इसे English वाले ना देखो और यह पेपर कहाँ पर मिलेगा है यह पेपर आपको मिलेगा नीचे एक वेबसाइट का लिंक है उसके पर आपको जाकर के PDF मिल जागी तो वहाँ पर जाकर के आप इसे देख सकते हूँ तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर इसके अंदर कहा गया है कि लोहे असायक किस प्रकार का संसादन है तो यहाँ पर मेरे साथ साथ में बताते वेचलो कि आवाले का उत्तर क्या है यह होग reference क्या है पहला, दूसरा, तीसरा, कौन सा है जल्दी से बताओ यहाँ वाले का जो उत्तर रहेगा वो रहने वाला है नवनिकरंढ योग्या फिर नवनिकरंढ योग्या प्रवाहज हेव तो यहाँ पर आपको दो में confusion हो रहा है कि नमनी करण होगा है अनमनी करण होगा तो यहाँ पर बात करी गई लोहे असायक किस प्रकार का संसादने है तो लोहे असायक किस तरीगी का उतर ही होता है अनमनी करण योग्य है तो फिर यहाँ पर किस तरीगी का उतर होगा है इसका होगा है चार तो इस ने भी चार करा है उस पर इसमें कौन से रहने वाला है बैवाले का जो सही उत्तर है वो है दो फिर चालते हैं तीसरे वाले के अंदर तीसरे वाले का भी बताओ कि इन में से कौन सी रभी फसल है यह वाला इंपोर्टेंट है अब इसमें तो यहां पर रभी का पूछा गया है आपसे खरीफ जितनी है इसके अंदर रभी फसल जिसने भी रभी फसल के अंदर चना करा है उसका एकदम से सही है फिर उसके बांद चलते है दय के अंदर दय वाले के अंदर है कि निमन में से कौन सा उध्योग चुना पदार्थ को कच्चे माल के रूप में परियुक्त करते हैं तो यह कौन से वाला करते हैं यहां पर यह तो सभी को आना चीए यह वाला जिसने भी आंसर इसका सिमेंट करा है सिमेंट इसका एकदम से सही उत्तर है और फिर उसका पर चलते हैं यहां पर हमारे देश में निमन में से कौन सा महत्वपुर्ण परिवान का साधन है तो कौन सा साधन है भई सबसे मतलब की महत्वपुर्ण महत्वपुर्ण का अगर बात करें तो क्या पाइपलाइन है नहीं भे साड़क परिवान नहीं है वाइव परिवान नहीं है तो सबसे महत्वपूर्ण की बात करीगे तो सबसे महत्वपूर्ण इसमें बस एक ही बसता है कि रेलवे परिवाहन तो इसका जो उतर है वो है यहाँ पर दूसरे वाला एकदम से सही है फिर उसके बात में चलते हैं यहाँ पर लास्ट वाली के अंदर इसके अंदर कहा कि लो प्रशन आपको जरूर से देखने हैं यह वाले काफी जदे इंपोर्टेंट है तो इनको थोड़ा ध्यान से देखना अब हम पहले वाले के अगर बात करें तो पहले वाले के अंदर का आगे कि भारत में सीहों की परवारती का आवाश गुजरात का कौन सा है बैए तो यहाँ फिर उसके बाद चलते हैं यहाँ पर क्योशन नंबर सेकेंड के अंदर जिसके अंदर की नेपोलियन बोनापार्ट कौन से सन में युद करा था तो यह जो सन होती है सन को थोड़ा ध्यान से रखना नेपोलियन बोनापार्ट की दूसरा वीस्वा युद कब हुआ था यहा आपर करो या मरो का जो नारा था वो दिया था नेंसन मंडेला ने तो नेंसन मंडेला ने इसका नारा दिया था तो यह साथ में करते हुए चलो फिर उसकर चलते हैं यहाँ पर चोथे के अंदर है कि भारत में कैसा सासन है तो भारत में लोकतंत्र है तो यहाँ पर लोकतांत लोगतांतरिक सासन की कुछ विसेशता है बताता हूँ आप लोगो लोगतांतरिक सासन क्या होता है यह होता है लोगो के द्वारा होता है ठीक है यह बात याद रखना लोगो के द्वारा होता है लोगो के लिए होता है लोगो से ही होता है मतब कि जो लोगतांतरिक सासन बनात प्रदब फिर उसके बाद में है आप पर पांचोंगेंदर रंग भेत नीती का विरोध करने वाली दक्षेन अफरित का के कौन से नीता थे तो यहां पर इसके अंदर जो नेता थे वो थे अरे सुनो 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 यह थर्डवाली के अंदर आप लोगोंने नोटिस करा ओका मै यहां पर एक गलती करी जान बूझ की, आप लोगों को मैंने बोला करो या मरो का नारा किसका था, मैंने बोल दे ने इंसन मंडेरा, ने इंसन मंडेरा नहीं है, जिसने भी सही कराए, एकदम से कॉंग्रेचुलेशन साफ अप अटेंटिवों, मैं ऐसे बीच बीच में, बहु सही होता है, फिर उसको बात चलते हैं कि यहां पर 500 के अंदर रंग भेद की नीती का दक्षिन अफ्रीका की बात करी गया, तो यह ऐसे याद रखे लोगों कि दक्षिन अफ्रीका में, जो हमारे आते हो आते हो आते हैं नेल्चन मंडेला, अब ये हैं ये एक आदमी थे, य थोड़ा ध्यान में रखना, कही के लोग इनको और अच्छा मसते हैं तो वो मत करना, फिर उसको बात चलते हैं यहां पर चाटे के अंदर, चाटे के अंदर है कि उध्यों की क्रांती सर्व पर्थम कहां पर प्रारंभ हुई थी, उध्यों की क्रांती की बात करी गई और का भी सन काफी जादा इंपोर्टेंट है, तो यहां प्रियादी हम बात करें, तो इसके अंदर बोलागे नेपाल में विलिक्षन, विलिक्षन जाना अंदोलन याद है होना चाहिए, यह होगा था 2006 के अंदर, फिर उसके बाद में चलते हैं आपर इसी तरीके से, किस देश से था, इसका जो संबन था, वो था फ्रांस से, किसे था, फ्रांस से इसका संबन था, फिर उसके अंचलते हैं सेकेंड वाले के अंदर, सेकेंड वाले के अंदर है कि I.M.F का पूरो नाम क्या है, तो इसका नाम लिखना अंतरास्ट्रिये मुद्राकोश, अंतरास प्रिंटिंग प्रेस के अगर बात करी जाए तो यहां पर सोलवी सदी की बात करी जाएगी प्रिंटिंग प्रेस है ता और प्रिंटिंग प्रेस को आप यह भी समझ सकते हो कि प्रिंटिंग प्रेस का मतलब है मीडिया यहां पर आप चलते हैं पांचोंगे अंदर कहा गया कि हीरा कुंड बांध किस नदी पर बनाया गया तो भई हीरा कुंड जो बांध है वो महा नदी पर बनाया गया ठीक है महा नदी ठीक है महा नदी ऐसे नाम आएंगे कि कौन सा बांध किस पर है तो यह अपनी तरफ से करत लिखता जाओंगा, यह सं में यह हुआ था, वह हुआ था, हाँ कि मैं इसकी वीडियो तो ज़रूर से बना के आप लों को दे दूँगा, कि सारे सारे सं वागेरा कैसे याद रखने है, वो वीडियो तो मिल जाएगी, लेकिन एक बार खुझ से करो, फिर मैं वीडियो यहाँ पर इसके अंदर कांडला बंदर गा और चोथे वाला है, चोथे वाले के अंदर एकुर्ण वाले के उत्तर चाहिए, अगर अभी तक आप लोग देख रहा हो, तो मतभब बहुत और इसका उत्तर बता, वो भोक्ता संजांड़क्षन अभी नियं, कब लागु हुआ था तो अगर हम बात करेंगे कि कब लागू होने की बात करेंगे बनने की बात नहीं करेंगी तो लागू होने की बात करेंगी थी वो हुआ था 1986 में 1986 के अंदर हुआ था फिर उसके बाद में चलते हैं आप पर next जो आने वाले हैं वो आने वाले सत्य और सत्य और सत्य वालों के अंदर आप गलती का करोगे कि इनको पूरे को लिखना है लेकिन नहीं एक्जाम के अदर रिखना है कि फोर्थ ऐसे डाल दिया फिर उसके बाद में एक अंदर लिख दिया कि हाँ यह सत्य है ठीक है फिर उसके बाद में हमने लिख दिया बी यह क्या है यह सत्य है बस इसके लाव कुछ भी लिखने की जरुवत नहीं है और ऐसे वाली की बात करी जाए कि जो वनस्पती मूल रूप से भारती नहीं है उससे देशज वनस्पती कहते है तो क्या भाई यह बात सही है नहीं भाई एक दम से गलत बात है इसे देशज नहीं कहते है तो क्या करते बता कि अगर सत्य होगा तो आपको सत्य कर बताने की यह नहीं यह एकदम से गलत बात है और यहांपर 1990 में भारत के गट वंदन के सरकार की शुरुआत हुई थी, नहीं भई, तो फिर कब हुई थी, बताओ, उसके बाद में यापर पांचों के अंदर है, इसाई धर्म की शेक खाएं, केलो ठिक और प्रोटेस्ट दो भागों में बटी थी, नहीं भई, एकदम से गलत है, फिर उसका अद में सहर में ग्राम जैसे पात है, उसको सहरी करण कहते हैं, ठीक है, तो इसका ये लास्ट वाला भी गलत है, बस एक इसाई वह है दूसरे वाला, ठीक है, फिर उसका पर चलते हैं यहाँ पर तीसरे वाले के अंदर, जो की है, आप लोगों को क्या करना है, अब मिलानी इनकी जोडी, अब जोडी मिल आएंगे तो भी यह जोड़ी मिलाना सीख जाओ अब जोड़ी के अगर बात करें यहां पर लोगतंत्र लोगतंत्र कहां पर था लोगतंत्र इन में से कौन से में मिलेगा यहां पर केरल में तीन में बहुत सासन नेंशन मंडेला तो यहां पर इसके अंदर जो आएगा बहुत सबसे कम कौन सा है जब याद करो तो ये भी कराकरो कि कम कौन सा है और सबसे ज्यादा कौन सा है ज्यादा में ये दोनों में से कोई सा भी पूचा जा सकते है तो ये दोनों इंपोर्टेंट रहते हैं कम और ज्यादा वला तो दोनों देख लिया गरो पर इसी तरीके से यह आएगा कि मुद्रा का आधोनिक पर रूप कौनसा हैं तो अब जल्दी से बताऊ कि इंडिया की पर यह अब इसे का अमेरिका की बात करें तुछ vendor यह फिर उसके वादिन चलते हैं यहां पर इसके अंदर आता है इनकी जोड़ी बनानी है फिर उसके गाद में आते हैं आपके पास में यह precision जो कि हैं अब यह दो-दो-दो-दो नंबर के प्रेशं के अंदर एक बात में बता जता हूँ इनके अंदर हैं कि सब्द सिमा का मतलब क्या है यदिश में बोला गया है कि संसाधन किसे कहते हैं तो बस इसको दो लाइनों से जादा नहीं लिखना, दो लाइनों से जादा लिखने की ज़रुत नहीं, दो नंबर का है, या तो होज़के तो पॉइंट के लिख दो कि ये होता है, और फिर उसके बाद में इसको अच्छे से सॉल्व कर लो, ठीक है, बिंदू बना करके हाँ एक बिंदू ये और दूसरी बिंदू ये, तो इसे नंबर जादा मिलने के चांसे से होता है, ये उसमें कम मिरते हैं, जैसे कि अगर आप पूरा-पूरा ऐसे लिखोगी, ये होता है, ऐसे ऐसे लाइन लिखोगी, और एक आप लिखोगी पॉइंट्स में, तो पॉइंट वालों में क्या मिलते हैं जादा नंबर मिलते हैं तो यह साथ में करते हुए चलना फिर उसके बाद मैं आता है यहाँ पर की यह अब यह सारे सार प्रेशन में बड़े बड़े तो इनसे अगर मैं तक देख रहे हो तो बहुत यह बड़ी बड़ी बात है यह पूर एक पूरा पीपर आप लोग के लिए है एक डम से कम्प्लीटली अगर इसकी पीडिएफ चीए तो नीचे एक वेबसाइट का लिंक मिलेगा वहाँ पर जाकर कि आप इसकी पीडिएफ देख सकते हो यह पूर करना और इसमें से कोई से भी 3 करना ही यह देख लो जब इसमें बोल दिया जाएकि कोई से भी 3 करना है तो बँच्चों ध्यान से पढ़ना है इसको अगर कोई बी से भी 3 ना अगर छोड़ दोगे तो गलती हो जाएगी फिर इसी तरीके से पूरापरा पीपर है और काफी जल्दी आपनों को दूसरा वाला पेपर भी में जाएगा तो उसके लिए क्या करलो सब्स्क्राइब करलो और भी पेपर हैं आप लोग